नमस्कार, हे मन्त उपाद है, कंजूमर वाइस से, आज हम बात करेंगे केबिल डिजिटाइशन के बारे में, कहां तक और कैसा डिजिटाइशन हो रहा है? अभी तक जितना भी डिजिटाइशन का काम हुआ है, जो नवंबर में फेज वान कंप्लीट होना था, और उसके बाद फेज टू अप्रिल में कंप्लीट होना था, दोनों में ही बहुत ज़्यादा प्राब्लम दिखाई दे रही हैं, सभी की तरफ से, कंजूमर्स खुश नह क Fish management system, ठीक से काम नहीं कर रहा है, आज भी नहीं कर रहा है जब कि नवंबर से अब तक इतने महीन निकल चुके हैं, रेजिस्टरेशन प्रॉपर नहीं हो पाया है, consumers का, consumers को अभी तो पता नहीं है, कि really उनकी variability क्या है, केबल ऑपरेटर्स को अभी भी पता नहीं है को उनको क्या मिलेगा वो कहां स्टेंड करते हैं इसके अलावा दो मेट्रो सिटी में कोर्ट के आदेश के अनसार जो डेडलाइन है वो अभी फिक्स नहीं की गई है चैन्नाई और कैलकटा में अभी तक फर्स्ट फेज भी कंप्लीट नहीं हो पाया है सिमिलरली सेकंड फेज के लिए कई स्टेट्स जैसे आंध्रा प्रदेश और गोवा पर डेटराइशन को अभी इस्थागित कर दिया गया है रीजन बहुत सिंपल है कि तेयारी पूरी नहीं है अब तो सेट आप बॉक्स भी अवलेबल नहीं है केवल ऑपरेटर्स कोई भी इंटरेस नहीं दिखा रहे हैं कंजूमर्स को अभी भी पता नहीं है कि यह लिए उनकी लिएबिलिटी क्या है कितना उनको हर महीने पेमेंट करना पड़ेगा क्या क्या उनको मिलेगा हर रोज चैनल्स बंद किये जा रहे हैं जिससे कंजूमर्स को बहुत ज़ादा प्राब्लम हो रही है और सबसे बड़ी प्राब्लम यह है कि MSO और ब्राडकास्टर्स मिलके एक यह बुके सिस्टम को प्रमोट करने के कोशिश कर रहे हैं जिसमें अन्वांटेड चैनल्स पुश किये जा रहे हैं जिसमेर को जो चाहिए वो चैनल्स नहीं मिल रहे हैं यह बहुत बड़ी समुश्या कंजूमर्स पेस कर रहे हैं इसकी वज़े से केबल ऑपरेटर्स कंजूमर्स को पेस नहीं कर रहे हैं जिसवज़े से इसका काम जो है बीच में लटका हुआ है So, dataization in all seems to be a failure as on date. Thank you. by our legal department on any consumer issue to subscribe contact us at 0 1 1 4 7 double 3 1 0 1 4 0 2 and 0 3 you can email us at subscription at the rate consumer dash voice dot org